Hello kids, how are you all? Hope you all are fit and fine at your home. Today we will learn about deficiency diseases. What, what actually deficiency means? Deficiency का मतलब होता है कमी, और किसी भी पर्टिकुलर न्यूट्रिएंट की कमी से हमें जो बीमारी होती है उसे हम बोलते हैं डेफिशिएंसी डिजीज़ेस। अगर हम कोई भी न्यूट्रिएंट बहुत लंबे समय तक अपने डाइट में, अपने खाने में शामिल ना करें तो उसकी कमी से हमें आ, कुछ बीमारी हो जाती है। फॉर एग्ज़ाम्पल, अगर हम कार्बोहाइड्रेट और प्रोटीन है वो एक लंबे समय तक ना खाएँ, मतलब ऐसी चीज़ें जिसमें कार्बोहाइड्रेट और प्रोटीन है हम उसे ना खाएँ तो उससे क्या होता है, उससे हमारी जो ग्रोथ है वो रुक जाती है, हम लोग पतले दिखने लगते हैं, हम लोगों के पास एनर्जी नहीं होती है काम करने के लिए। तो इस तरह की चीज़ें जो हैं वो देखने को मिलती है एक पर्टिकुलर इंसान में अगर उसमें को, कोई भी न्यूट्रिएंट की कमी है। उसी तरह अगर एक इंसान में किसी विटामिन, एक पर्टिकुलर विटामिन या एक पर्टिकुलर मिनरल की कमी है, उससे भी कई डिजीज़ेस और डिसऑर्डर्स होते हैं। जैसे विटामिन ए की कमी से लॉस ऑफ विजन होता है। लॉस ऑफ विजन में आप हमें जो इंसान है उसको क्या होता है, ठीक से दिखाई नहीं देता, उसको नाइट में दिखाई नहीं देता। ऐसे भी लॉस होते हैं जो इंसान होते हैं जो रात को देख नहीं सकते, वो दिन में तो देख सकते हैं बट वो रात को देख नहीं सकते। और अगर विटामिन ए की बहुत ज़्यादा कमी है तो कंप्लीट लॉस ऑफ विजन भी होता है, आप आँखें जो हैं वो प्रॉपरली देख नहीं सकती। उसी तरह से अगर विटामिन बी वन है, हमने वो नहीं लिया है अपने डाइट में, हमें उसकी कमी है, तो उसकी कमी से बेरी बेरी नाम का एक डिसऑर्डर होता है जिसमें मसल्स जो हैं वो बहुत वीक हो जाती हैं और एनर्जी नहीं होती उस इंसान के पास कि वो प्रॉपरली काम कर सके, और अगर वो काम भी करता है तो वो बहुत जल्दी थक जाता है। विटामिन सी की कमी से स्कर्वी नाम की डिजीज़ होती है। स्कर्वी में जो मसूड़े हैं उनमें से खून आने लगता है। जैसे अगर नॉर्मल ब्रश भी करें तो थोड़ा सा ब्रश अगर ज़ोर से भी हो जाए तो उसमें से भी जो है आपके जो गम्स है उसमें से ब्लीडिंग होने लगती है, क्योंकि जो विटामिन सी है उसका डायरेक्ट संबंध जो है आपकी इम्यून सिस्टम से होता है। तो जो आपको बाई चांस कोई चोट लग जाती है तो वो चोट को भरने के लिए, मतलब वो चोट को हील होने के लिए बहुत टाइम लग जाता है।
विटामिन डी की कमी से हमें रिकेट्स होता है। रिकेट्स एक ऐसी बीमारी है जिसमें बोन्स जो होती हैं वो बहुत नरम हो जाती है या बहुत सॉफ्ट हो जाती है और बोन्स जो है वो बेंट थोड़ी सी आ, क्या है बेंट हो जाती है और बोन्स जो है वो कमज़ोर भी हो जाती है और कमज़ोर होने की वजह से ही वो बेंट हो जाती है। कैल्शियम की कमी से बोन और टूथ डिके होता है क्योंकि बोन्स और जो टीथ है हमारे वो बेसिकली कैल्शियम से बने होते हैं। तो अगर कैल्शियम ही हमारे डाइट में कम है या हमारी बॉडी में उसकी कमी है तो उसकी वजह से जो बोन्स हैं वो ठीक से बोन्स बहुत वीक हो जाते हैं और दांत जो हैं वो सड़ने लगते हैं हमारे। आयोडीन की कमी से हमें गॉइटर होता है। गॉइटर मतलब घेंगा, और इसमें जो है वो ये नेक में दिखाई देता है। नेक जो है हमारा वो फूल जाता है, स्वेलो हो जाता है, स्वॉलो हो जाता है। और इसमें अगर ये बच्चों में होता है तो बच्चों में देखा गया है कि ये मेंटल डिसेबिलिटी क्रिएट कराता है बच्चों में। बच्चे जो हैं वो उनका जो सोचने की क्षमता है वो बहुत वीक हो जाती है। ओके, और जो बच्चे हैं वो ठीक से उनका जो ग्रोथ होता है वो भी कुछ हद तक रुक जाता है। आयरन की कमी से हमें एनीमिया होता है, एक डिसऑर्डर होता है जिसको हम एनीमिया बोलते हैं। एनी, एनीमिया जो है आपने अक्सर सुना भी होगा, इसमें खून कम है। तो खून कम है क्योंकि उसमें उसकी बॉडी में आयरन की कमी है और खून कम होने की जो डिजीज़ है या जो डिसऑर्डर है उसको हम लोग बेसिकली अनीमिया बोलते हैं, जिसमें खून बनना रुक जाता है, आपका खून बनता नहीं है और खून ना बनने के वजह से बॉडी में वीकनेसेस आ जाती हैं, बॉडी जो है आपका कमज़ोर होने लगता है और आपको कमज़ोरी सी फील होने लगती है। तो इसीलिए बोला गया है कि हमें प्रॉपर बैलेंस डाइट खाना चाहिए। अगर हम बैलेंस डाइट खाएंगे जिसमें सारे न्यूट्रिएंट्स होंगे तो हम इन सब जो डिसऑर्डर है या इन सब रोगों से हम बच पाएंगे। और अगर ये डिसऑर्डर्स बहुत लॉन्ग टाइम से हैं या आप आपकी ये न्यूट्रिएंट्स की कमी बहुत लंबे समय से है तो इवन आपको डॉक्टर्स के पास जाना पड़ सकता है और आपको मेडिसिन्स लेने पड़ सकते हैं। इसलिए हमें इन डिसऑर्डर से बचने के लिए शुरू से ही अपना जो डाइट है वो बैलेंस रखना चाहिए। हमें कार्बो हमें ऐसा डाइट खाना चाहिए जिसमें कार्बोहाइड्रेट भी हो, जिसमें प्रोटीन हो, जिसमें फैट हो, जिसमें विटामिन मिनरल्स हो, जिसमें डाइटरी फाइबर हो। ओके, सो आप जो हैं हमेशा बैलेंस डाइट खाएं और हेल्दी रहें। That's all for today kids. Thank you and have a wonderful day.